अब बादे विल्कों के रहे हैं तो व्लोग वोग के यह सुवा और मैं उटके ही तो अब भी हो चुकी हुआ है और मैं लंच के लिए कुछ प्रिपेरिशन स्टाट कर चुकी हूँ और सब को चाहे दे के कुद भी चाहे पी चुकी हूँ सब कुछ मेरा काम अज खत्म है अब भी बजा है 8.15 तो अब भी तो मैं यह ड्रेस में हैं फिलाल क्यूंकि मैं अभी लंच प्रिपेर करूंगी फिर जांके आज का जो मेरा ड्रेस है नब रती के फोर डेस का जो भी मैंने रखा है ने आवला ड्रेस पहनोंगी और क्या फिर तो मुझे भी लग गई है सरदी पता ने क्यूं यह नहीं जा रहा है मतलब वन मन्त हो गया आ रहा है जा रहा है जा रहा है आ रहा है ऐता ही हो रहा है देखते हैं आगे क्या क्या होता है मेरे साथ तो चलिए आज का दिन स्टाट करते हैं यह सारा काम खत्म करके अभी बाद मैं जाओंगी रेडि होने के लिए सु सारा काम क्दा के स्पुछ के जो भी था सूबा काम मेरा में हुझा हूं varying यह में एक मिरा ओना देट पॉर का अ मतलब किया लुक और यह जो र्यास है यह मुझे और यहां यह निताए नहीं काफ़ी के लुक। लेकिन जब मैं खरीदी थी ना तब मुझे लगा ठीक ठाक है, मैं ट्राइ की थी, लेकिन आज पेहनने के बाद ये ड्रेस मुझे ठीक नहीं हो रहा है, तो फिर मैंने सोचा कि आज तो मेरा प्लान है यही पेहनने का, क्योंकि मैं एक दिन साड़ी एक दिन ड्रेस ऐसे करके पेहन रही हूं, तो मैंने सोचा कि घर पर ही तो हूँ पेहन लेती हूं, बोलके सोच के पेहन लिया, लूज है चलेगा घर पर लूज ड्रेस अच्छा है, तो अभी थोड़ी दिर बाद मैं करूंगी पैकिंग, तो यहां पर अल्रेडी में कुछ अड्रेस वगरा, यहां पर भी सारे सब कुछ निकाल के रखा है, जो पिता सब कुछ समान ठीक करके रखूंगी, फिर जो मेरा पैकिंग है घर जाने के लिए वो करूंगी, मतलब पूरा फाइनल पैकिंग तो ने करूंगी, मैं क्या करूंगी ना, जो जो चीज मतलब जो जो ड्रेस में लेके सब कुछ में, जो पैकिंग करूंगी, लेकिन आज जीतना भी नाए ड्रेस रखा रहा है, सब कुछ में, क्या लागज में रख लूंगी, फिर पूरा दिन क्या करते हैं, देखते हैं, आज भी रात को हम जाएंगे, घूमने मंदिर जाएंगे फिर से, तो अभी हमारा प्लान है ना, बरात्री के एंड तक ही देखने जाएंगे हर रोज, तो अभी फिलाल मेरा तोड आफिस को साम में वह करूंगे, भी कुछ वीडियो एटिंग करना है, वह करूंगे, फिर जाके पैकिंग करूंगे, तो हलो फ्रेंड्स, अभी मैं मिल रहे हूं आप लोग के साथ, अभी बस चुका है रात के नौ और अभी मेरा डिनर प्रिपरेशन कर रही हूं, साथ में मैं रात के कुछ आग में चुब रहा हैं, तो इसलिए झाइड एकदम पैन है, तो मैंने सूचा कि थोड़ा सार्ती में ही ये सब हो रहा है, थंड के बज़े से, तो मैंने सूचा कि थोड़ा ग्रीन टी पी लेते, क्योंकि मैं आप अलरे शाम को एक बढ़ चाय पी चुकी हूं तो इ पिर हम लोग 10, 15 या फिर 20 में निकलेंगे बगवान दरसन के लिए जो कि हम लोग कर रहे हैं 16 देज के लिए दरसन तो पिर जाएंगे फिर क्या करते हैं आप लोग किसा शेयर कर लिए सो अब भी बचके हैं रात के साड़े दस और मैं निकल गए हूँ फिर से घूमने के लिए आज यूजल जैसे हर रोज जाती हूँ और आज ना मैं एकदम मैचिंग की चपल पहनी थी जो मेरे ड्रेस के साथ ना मेरे जो सैंडल है वो मैच कर रहा था ओरेंज ओरेंज तो फिर प्रिगेड बंद करके हम लोग निकल गए बाहर जाने के लिए और आज ना हमारे जो गली में जो पुझा होता है दुरुगा पुझा उसका लाइटिंग भी सूरू हो चुका था और बाहर इतना ज्यादा अच्छा लग रहा था मतलब जब गली से भी निकल रहे हूं तो एक दम अच्छा सा फील हो रहा है कि चलो यहां भी लाइटिंग हो गया यहां पर भी पुझा भाई भाई बागया और आज मंदिर भी कुछ भी सूट नहीं कर पाई बिकार आज मंदिर में इतना ज्यादा भीड़ता इतना ज्यादा भीड़ता मतलब बहुत परिशानी हो अंदर जाने के लिए इसलिए मंदिर का न सूट ही नहीं लिया बस जितना बाहर का हो सके उतना ही सूट लिया तो आज के लिए ब्लोग इतना ही आई होप आप लोग आज का ब्लोग अच्छा लगा होगा मिलेंगे नहीं एक और ब्लोग के साथ अच्छे अच्छे ब्लोग